हेलो एवरीवन, मैं हूं आराधना फ्रॉम LearnoHub, जहां आप पढ़ सकते हैं Maths, Science, SST जैसे सब्जेक्ट्स, वो भी बिल्कुल फ्री एट LearnoHub.com पर। बच्चों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास 7 के chapter number 5 lines and angles की एक्सरसाइज 5.1 का पूरा सॉल्यूशन। तो फटाफट आप भी अपनी नोटबुक और पेन लेकर रेडी होइए और मेरे साथ साथ सॉल्व कीजिए। तो चलिए बच्चों, देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। क्या कह रहा है पहला question? Find the complement of each of the following angles. अब देखिए, हमें यहाँ पर कुछ फिगर्स दिए गए हैं और उनमें हमें दिए गए हैं कुछ एंगल्स की वैल्यूज। अब क्या दिमाग में आता है? दिमाग में आता है हमारे कि कॉम्प्लीमेंट होता क्या है। कॉम्प्लीमेंट वो एंगल्स होते हैं जो होते हैं 90 डिग्री। जब किसी भी टू एंगल्स का सम आ जाता है 90 डिग्री तो हम कह देते हैं दे आर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। तो अब अगर हमें एक एंगल दिया हुआ है तो उसका दूसरा एंगल हम कैसे फाइंड करेंगे? 90 माइनस जो भी हमें गिवन एंगल है, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। तो चलिए बच्चों, देखते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया गया है 20 डिग्री, हमें गिवन है। अब इसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा? तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हो जाएगा, बहुत ही आसान है, आई होप आप सब सॉल्व भी कर चुके होंगे। इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हो जाएगा 90 माइनस 20, 90 डिग्री माइनस 20 डिग्री, जो कि आ गया 70 डिग्री। यानी जो एंगल्स का सम आता है 90 डिग्री उन्हें कहते हैं हम कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। अब करते हैं अपना सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में देखते हैं बच्चों, हमें गिवन एंगल है 63 डिग्री, राइट। अब हम फटाफट कैसे फाइंड करेंगे? 90 डिग्री माइनस 60 डिग्री और ये आ जाएगा हमारा 27 डिग्री, राइट। तो ये हो गया इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, ठीक है। अब करते हैं अपना थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में हमें गिवन एंगल है 57 डिग्री, राइट। तो अब हम फाइंड करेंगे इसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, 90 डिग्री माइनस 57 डिग्री, जो कि आ जाएगा 33 डिग्री। तो आई होप आपको ये सारे पार्ट अच्छे से समझ में आ गए होंगे। कुछ था ही नहीं। कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब अगर आपको एक एंगल गिवन है तो दूसरा कैसे फाइंड करेंगे? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स होते हैं 90 डिग्री, यानी सम ऑफ टू एंगल्स अगर आता है 90 डिग्री तो वो हो जाते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। और अगर आपको वन गिवन है तो आप दूसरा फाइंड कर लेंगे 90 माइनस जो भी गिवन एंगल है। तो आई होप आपको ये तीनों पार्ट अच्छे से क्लियर हुए होंगे। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों, हम देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 2। तो क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहा है? Find the supplement of each of the following angles, ठीक है। तो चलिए, सप्लीमेंट का मैंने आपको मतलब बताई था क्या होता है। सप्लीमेंट वो एंगल्स होते हैं, कोई भी दो एंगल्स जिनका सम आ जाता है 180 डिग्री, उन्हें हम कहते हैं सप्लीमेंट्री एंगल्स।
अब देखिए हमें यहाँ पर एक एंगल गिवन है और हमें पता है कि दोनों सप्लीमेंट्री एंगल्स का सम क्या होता है, 180 डिग्री होता है। तो हम कैसे फाइंड कर लेंगे अदर एंगल, जो भी एंगल की वैल्यू गिवन है उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे अपने 180 से, ठीक है। तो चलिए मान लेते हैं इसके लिए। तो फर्स्ट वन के लिए क्या हो जाएगा हमारा, फर्स्ट वन में हमें गिवन है 105 डिग्री, ठीक है। तो सप्लीमेंट ऑफ 105 डिग्री क्या हो जाएगा हमारा, 180 डिग्री माइनस 105 डिग्री, तो वो कितना आ जाएगा हमारा 75 डिग्री, है ना। बहुत ही आसान है, कुछ करना ही नहीं था। हमने 180 में से 105 को घटा दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो क्या आ गया हमारा 75 डिग्री। अब करते हैं अपना नेक्स्ट वन। सिमिलरली हम करेंगे अपना सेकंड वन। तो सेकंड वन में हमारा कितना है, 87 डिग्री है, तो सप्लीमेंट ऑफ 87 डिग्री फाइंड कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा 180 डिग्री माइनस 87 डिग्री, राइट। तो ये आ जाएगा हमारा, देखिए 180 80 हो गया हमारा, कितना आ जाएगा ये 93 डिग्री। अब करते हैं अपना थर्ड पार्ट। तो बच्चों थर्ड पार्ट में हमारे क्या है, थर्ड पार्ट में हमारे गिवन एंगल है 154, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा हमारा सप्लीमेंट ऑफ 100 154 डिग्री का 180 डिग्री माइनस 154 डिग्री, और जब ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा आ जाएगा 26 डिग्री। तो ये तो थे हमारे सारे तीनों पार्ट के सॉल्यूशन। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गए होंगे। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 3। तो क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है, identify which of the following pairs of angles are complementary and which are supplementary. तो जैसा कि मैंने अभी आपको प्रीवियस क्वेश्चन में बताया था, जिन दो एंगल्स का सम आ जाता है 90 डिग्री वो हो जाते हैं कॉम्प्लीमेंट्री, और जिन दो एंगल्स का सम होता है 180 डिग्री वो हो जाते हैं हमारे सप्लीमेंट्री। तो इसी बेसिस पर हम फाइंड कर लेंगे कि इनमें से दिए हुए कॉम्बिनेशन कौन से हैं सप्लीमेंट्री और कौन से हैं कॉम्प्लीमेंट्री। तो चलिए शुरू करते हैं, ले लेते हैं पहला। तो पहले में हम फटाफट ऐड करेंगे 65 डिग्री प्लस 115 डिग्री। तो देखिए जैसे ही इसको ऐड किया तो ये आ गया 180 डिग्री। तो ये किस तरह का कॉम्बिनेशन है, सप्लीमेंट, ठीक है। अब करते हैं अपना नेक्स्ट वन। तो नेक्स्ट वन में हम जैसे ही ऐड करेंगे 63 डिग्री प्लस 27 डिग्री, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा 90 डिग्री। तो ये हो गया हमारा कॉम्प्लीमेंट्री। अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट वन। तो नेक्स्ट वन क्या है, 112 डिग्री प्लस 68 डिग्री, राइट। तो ये क्या आ जाएगा, इसको फटाफट ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा 180 डिग्री। तो ये किस तरह का कॉम्बिनेशन हो गया, ये हो गया हमारा सप्लीमेंट्री।
आई होप आप सबको जल्दी से जल्दी ये समझ आ गया होगा और आप अपने आप ही कर रहे होंगे इसको सॉल्व। अब देखिए ये वाला ले लेते हैं, तो ये क्या है, 130 डिग्री प्लस 50 डिग्री, तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा 180 डिग्री, यानी ये भी किस तरह का हो गया, सप्लीमेंट्री, है ना, कितना आसान। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट मंथ, तो नेक्स्ट मंथ में तो हमें कैलकुलेशन ही नहीं करनी। 45 डिग्री प्लस 45 डिग्री क्या हो जाता है हमारा 90 डिग्री, और 90 डिग्री क्या होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। तो देखिए ये भी हो गया हमारा फटाफट सॉल्व, ठीक है। अब आ जाइए इस पर, तो ये भी देखिए 80 डिग्री प्लस 10 डिग्री, तो ये भी क्या आ रहा हमारा 90 डिग्री, तो हो गया ना सॉल्व। और ये भी क्या है हमारा, ये है हमारा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का कॉम्बिनेशन। तो बहुत ही आसान थे सारे क्वेश्चन, हमने फटाफट सॉल्व कर लिए और आई होप आपने तो अपने आप ही कर लिए होंगे। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, find the angle which is equal to its complement. अब हमें कॉम्प्लीमेंट्री का तो मालूम ही है, मतलब क्या होता है, sum of two angle should be 90 degree. अब यहाँ पर अगर वो इक्वल हैं तो अगर वन एक्स है तो दूसरा ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, एक्स ही हो जाएगा। तो हम मान लेते हैं लेट द टू इक्वल, हमने मान लिया let the two equal angles be x. अब यानी कॉम्प्लीमेंट्री है तो एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा हमारा 90 डिग्री, और एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा टू एक्स, तो two x equals to 90 degree, और एक्स की वैल्यू आ गई हमारी 90 डिग्री अपॉन 2, जो कि हो जाएगी 45 डिग्री। यानी कि दोनों एंगल क्या होंगे, 45 डिग्री होंगे। ऑब्वियसली अगर 145 है तो दूसरा भी 45 ही होगा। तो क्या हो गया एंगल हमारा 45 डिग्री, दोनों एंगल्स होंगे हमारे 45 डिग्री। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 5। तो क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, find the angle which is equal to its supplement. अब सप्लीमेंट्री का क्या मतलब होता है कि दोनों एंगल्स का सम होना चाहिए 180 डिग्री, और अगर हमारे दोनों ही एंगल इक्वल हैं तो उनकी वैल्यू भी सेम होगी। अब हम मान लेते हैं let the first angle be x, ठीक है, हमने क्या मान लिया, let the first angle be x. तो देखिए अगर x है तो दूसरा क्या हो जाएगा हमारा, सेकंड एंगल हो जाएगा हमारा 180 डिग्री माइनस x, राइट, वो हो जाएगा 180 डिग्री, क्योंकि सम ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल्स होता है हमारा 180। तो अगर 1x है तो दूसरा क्या हो गया हमारा 180 डिग्री माइनस एक्स। आप देखिए ये दोनों इक्वल हैं तो यहाँ पर ये दोनों इक्वल वैल्यू हो गई। अब हम माइनस एक्स को इस साइड ले जाते हैं तो ये हो जाएगा प्लस का, तो x plus x equals to 180 degree, तो टू एक्स इक्वल्स टू हो गया 180 डिग्री और x आ जाएगा हमारा 180 डिग्री अपॉन 2, जो कि है 90 डिग्री। यानी कि 90 डिग्री होंगे दोनों एंगल्स जो कि इक्वल भी हैं और उनका सम आ रहा है हमारा सप्लीमेंट्री। आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। और हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 6। तो क्वेश्चन नंबर 6 में क्या कहा है? In the given figure angle 1 and angle 2 are supplementary angles. If angle 1 is decreased, what changes should take place in angle 2 so that both the angles still remain supplementary? बहुत ही आसान है। अब इसमें हमें क्या करना है, देखिए आप अगर ये देखिए, अगर आप इसको फिगर को देखेंगे तो ये क्या है, एक हमारा स्ट्रेट एंगल तो, तो है 180 डिग्री तो है। अगर आप यहाँ से यहाँ तक इसको कंबाइन करेंगे तो एक स्ट्रेट लाइन है, और स्ट्रेट लाइन हमारी कितनी होती है, 180 डिग्री होती है, ठीक है। इसको हम स्ट्रेट लाइन एंगल भी बोलते हैं, राइट। अब देखिए अगर आप जितनी डिग्री से अगर एंगल 1 को डिक्रीज करेंगे क्या होगा, ये आर्म आपकी मूव होती जाएगी और एंगल 2 उतनी ही डिग्री, जितने डिग्री से आप एंगल 1 को डिक्रीज कर रहे हैं उतने ही एंगल से वो इंक्रीज होता जाएगा, राइट। तो जब वो इंक्रीज होता जाएगा तो क्या कहीं हमारे जो टोटल एंगल जो वैल्यू है 180 डिग्री उस पर इफेक्ट होगा? नहीं होगा। तो इसमें क्या होगा, अगर एंगल 1 डिक्रीज होगा तो उतने ही डिग्री से एंगल 2 इंक्रीज होगा और ये स्टिल ही रहेगा हमारा सप्लीमेंट्री एंगल। तो आई होप आपको इसका अच्छे से एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा। अब हम इसको फटाफट लिख देते हैं। तो देखिए बच्चों मैंने एक्सप्लेनेशन लिख दिया है। If we decrease angle 1, मतलब एंगल 1 क्या हो जाएगा, ये ऑब्ट्यूस एंगल दिख रहा है अगर आप देखें तो, तो ये एक्यूट होता जाएगा और एंगल 2 जो है वो बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा और वो ऑब्ट्यूस की वैल्यू को ले लेगा, लेकिन वो स्टिल रहेगा हमारा सप्लीमेंट्री। तो वही मैंने लिख दिया, if we decrease angle 1 then angle 2 will increase by the same degree, मतलब जिस डिग्री से आप एंगल 1 को रिड्यूस कर रहे हैं और still angle 1 and angle 2 will remain supplementary. तो बहुत ही आसान था। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 7। तो क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है, Can two angles be supplementary if both of them are acute? अब सबसे पहले देखिए पहला पार्ट में एक्यूट, दूसरे में ऑब्ट्यूस और तीसरे में हमारे राइट एंगल, ठीक है। हम सबसे पहले देखते हैं अपना एक्यूट वाला केस। अगर दोनों एंगल हमारे एक्यूट हैं तो एक्यूट का मीनिंग क्या होता है? एक्यूट का मीनिंग आप सबको मालूम है, क्या होता है एक्यूट का मीनिंग? एक्यूट का मीनिंग होता है angles which are less than 90 degree, right. जो एंगल्स हमारे लेस देन 90 डिग्री होते हैं उन्हें हम कहते हैं एक्यूट एंगल। आप देखिए मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे, अगर हम एक्यूट एंगल है लेस देन 90 क्या होगा, 89 degree, just 1 degree less than 90 degree. अब इन दोनों को जब हमने ऐड किया तो दोनों ही एक्यूट है और हमारा आंसर क्या आ रहा है, हमारा आंसर आ रहा है 178 डिग्री। तो 178 डिग्री यानी मैक्सिमम वैल्यू लेने पे भी एक्यूट एंगल्स दोनों की हमारा जो सम है वो आ रहा है 170 डिग्री। और सप्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है, सप्लीमेंट्री का मतलब होता है कि जब बोथ ऑफ देम मतलब दोनों एंगल्स का सम हमारा 180 डिग्री आए तो ही वो दो एंगल्स सप्लीमेंट्री होते हैं। तो फर्स्ट केस में हो जाएगा हमारा नो।
चलिए अब देखते हैं अपने सेकंड केस में, ऑब्ट्यूस में। अब देखते हैं ऑब्ट्यूस में। ऑब्ट्यूस में क्या होगा, क्या होते हैं हमारे ऑब्ट्यूस एंगल, जिनकी वैल्यू होती है हमारी ग्रेटर देन 90 डिग्री, राइट। तो ऑब्ट्यूस एंगल जो है वो हमेशा होता है greater than 90 degree, right, but less than 180 degree, है ना। तो चलिए अब हम ले लेते हैं मैक्सिमम वैल्यू जो भी है। अगर आप किसी भी दो ऑब्ट्यूस एंगल्स को लेंगे तो उनका सम हमेशा आएगा हमारा दो सम ऑफ, हम लिख देंगे sum of two obtuse angle, कोई भी ले लीजिए आप चाहें तो उनका क्या होगा, हमेशा सम जो होगा वो होगा हमारा ग्रेटर देन 180 डिग्री। तो इस केस में भी क्या होगा, ये सप्लीमेंट्री नहीं होंगे क्योंकि दोनों एंगल का सम क्या होना चाहिए, 180 डिग्री। तो सेकंड केस में भी हमारा हो गया नो, ठीक है। अब आते हैं अपने थर्ड पर। तो थर्ड पार्ट में बच्चों राइट एंगल, एग्जैक्टली हमको बोला गया है कि राइट एंगल, और आई राइट एंगल हमारा कितना होता है, राइट एंगल हमारा होता है 90 डिग्री। ये तो आप काफी टाइम से पढ़ते आ रहे हैं, इसमें तो कुछ है ही नहीं हमारे अपना दिमाग यूज करने वाली बात। अब जब आप दोनों ही एंगल्स को, मतलब दोनों ही एंगल राइट एंगल लेंगे तो इनका एग्जैक्टली सम क्या हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। तो इस केस में क्या है, यस, ये है हमारे सप्लीमेंट्री, है ना। तो ये है हमारे सप्लीमेंट्री। तो किस केस में, थर्ड केस में हमारा होगा two angles be supplementary if both of them are right angle. तो इसका आंसर होगा थर्ड पार्ट में yes, two angles be supplementary if both of them are right angle, ठीक है। तो both of them are right angle. तो ये तो था इसका आंसर, यानी कि थर्ड केस में ही हमारा फॉलो होगा। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 8। तो क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, an angle is greater than 45 degree, is its complementary angle greater than 45 degree और इक्वल टू 45 डिग्री और लेस देन 45 डिग्री। आप देखिए, आप सबको मालूम है कि कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है। कॉम्प्लीमेंट्री वो दो एंगल्स होते हैं जिनका सम होता है हमारा 90 डिग्री, राइट। अब अगर एक ऐसे भी आप कॉमन सेंस से सोचें तो अगर एक एंगल आपका ऑलरेडी 45 से बड़ा है तो कहीं ना कहीं दूसरा जो है, क्योंकि दोनों को अगर 45 45 रखें तभी 90 आएगा, तो अगर एक ऑलरेडी बड़ा है यानी उसकी वैल्यू 45 से बिगर है, यानी 46, 47, 48, तो डेफिनेटली आपके कॉमन सेंस से भी ये हमारा कम ही होगा, यानी कि वो लेस देन ही हमारा होगा 45 डिग्री। अब चलिए इसको करेंगे कैसे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। हम मान लेते हैं कि Let the complementary angle be P and Q, right. अब देखिए अगर ये कॉम्प्लीमेंट्री हैं तो P plus Q क्या हो जाएगा, P plus Q हो जाएगा हमारा 90 डिग्री, राइट। यही तो होगा, बहुत ही आसान है। अब हम क्या करेंगे, हमें पता है कि P plus Q जो है वो 90 डिग्री है और हमारा P जो है वो है ग्रेटर देन 45 डिग्री, राइट। अब हम क्या करेंगे, दोनों साइड में अपने Q को ऐड कर देते हैं, तो Q क्या हो जाएगा, P plus Q यहाँ भी ऐड कर दिया और 45 डिग्री प्लस Q कर दिया, ठीक है। दोनों साइड में हमने क्या किया, Q को ऐड किया। अब, अब चाहे तो आप लिख सकते हैं एडिंग। अब देखिए ये हो गया हमारी वैल्यू। अब देखिए P plus Q क्या है हमारा, 90 डिग्री है, यहाँ से आ गया ना इस इक्वेशन से, ठीक है। तो यहाँ हम रख देंगे 90 degree, 90 degree is coming greater than 45 degree plus Q। अब जैसे हम अपने इक्वल टू में सॉल्व करते हैं वैसे ही इसमें करेंगे, तो नाइन्टी, 45 डिग्री को हम इस साइड ले जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस, ठीक है, और यहाँ पर ये रहेगा Q, ठीक है। अब करिए क्या होगा, देखिए सॉल्व करते हैं इसको, तो यहाँ आ जाएगा हमारा, यहाँ पर करते हैं इसको, तो देखिए क्या हो गया, 90 degree minus 45 degree is greater than Q, right. तो ये 90 माइनस 45 क्या आ गया, 45 degree is greater than Q। इसका मतलब क्या हो गया, Q is less than 45 degree, right. वही तो मतलब हुआ हमारा, यहाँ पर ही तो है 45 जो है वो बिगर है Q से, यानी Q हमारा लेस देन 45। तो इस केस में भी हमारा क्या आ गया कि Q will be less than 45 degree. तो हम यहाँ पे लिख देंगे Q will be less than 45 degree. तो ये हो गया हमारा इसका आंसर। देखिए कितना आसान है, दोनों तरीकों से मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अगर वो, अ, आप अपने मेंटल Maths में भी करेंगे तो वो लेस देन 45 आएगा, और अगर आप इसको इस तरह से स्टेप्स दिखाएंगे जो कि आपको एग्जाम में दिखाने पड़ते हैं, उससे भी आपका लेस देन 45 ही आएगा। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों हम शुरू करते हैं अपनी एक्सरसाइज 5.1 का क्वेश्चन नंबर 9। अब देखिए इसमें क्या है, इस क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है कि इन the adjoining figure, मतलब जो हमें ये फिगर दिया गया है उसके हिसाब से हमें ये क्वेश्चंस जो जितने भी पार्ट दिए हैं इनके आंसर करने हैं। तो चलिए पहला पार्ट हम देखते हैं, is angle 1 adjacent to angle 2। अब देखिए पहले हम ये समझ लेते हैं कि एडजेसेंट क्या होता है, ठीक है, उसके बाद हम आ जाएंगे अपने फर्स्ट पार्ट पर। अब देखिए जब आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो डेफिनेटली एडजेसेंट के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है, और मैंने भी कहीं ना कहीं जब आपको एक्सरसाइजेस सॉल्व करवाई होंगी तो इसके बारे में जरूर बताया होगा। चलिए एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। एडजेसेंट एंगल्स वो होते हैं जो कि शेयर करते हैं एक common vertex and common arm. For example अगर मैं यहाँ पर लिख दूं कि ये हमारा जो फर्स्ट एंगल था ए बी सी, ठीक है। और मैंने यहाँ पर एक आर्म ड्रॉ कर दी बी डी, जो कि इस एंगल ए बी सी को टू पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, यानी कि ये एंगल हो गया टू और ये एंगल हो गया वन। अब हमारे कौन से दो एंगल एडजेसेंट है? जैसा कि एडजेसेंट एंगल की डेफिनेशन कहती है कि उनके बीच में होनी चाहिए एक common arm and common vertex, तो पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। दूसरा क्या होती है कि जो उनकी अनकॉमन आर्म्स है, यानी कि B C and A B, वो होनी चाहिए opposite of common arm B D. तो यहाँ पे कॉमन आर्म क्या है? बी डी, और इसके अपोजिट में देखिए इस साइड में है बी सी और इसके अपोजिट में मतलब बी डी की अदर साइड में है हमारी ए बी। तो देखिए ये सारी की सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, angle A B D is adjacent to angle C B D, ठीक है। और, और दूसरी भी चीज कह सकते हैं, हम कह सकते हैं angle C B D is adjacent to angle A B D, दोनों चीजें ही हो सकती हैं, ठीक है। तो क्या होना चाहिए, हमारी कॉमन आर्म, कॉमन वर्टेक्स और जो अदर टू आर्म्स है that should be in the other side और opposite side of, uh, common arm, ठीक है। अगर मान लीजिए दोनों एक ही साइड है तो हम नहीं कहेंगे, ठीक है। तो I hope आपको एडजेसेंट का मीनिंग समझ में आ गया होता है। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन पर वापस। तो देखिए is angle one adjacent to angle two, तो चलिए फटाफट देख लेते हैं कि क्या हमारा एंगल वन जो है वो एडजेसेंट है एंगल टू के। देखिए हमारा एंगल वन क्या है, हमारा एंगल वन है ए ओ सी, ठीक है। तो हम फर्स्ट पार्ट की बात कर रहे हैं, तो हमारा एंगल वन का हमने नाम लिख लिया जो कि दिया हुआ है हमें ए ओ सी, राइट। और हमारा एंगल टू क्या है, ई ओ सी भी लिख सकते हैं, सी ओ ई भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप इसको भी सी ओ ए लिख सकते थे या ए ओ सी, बात एक ही है। क्या मेन चीज होनी चाहिए कि जो वर्टेक्स पर एंगल रिप्रेजेंट हो रहा है वो हमारा हमेशा होना चाहिए सेंटर में, ठीक है। तो ये देखिए एंगल टू हमारा क्या है, एंगल टू हो गया हमारा एंगल सी ओ ई। अब क्योंकि ये एडजेसेंट है, अगर मान लीजिए ए ओ सी जो है वो सी ओ ई के एडजेसेंट है, यानी एंगल वन जो है वो एंगल टू के एडजेसेंट है, तो कॉमन आर्म क्या है, ओ सी, बिल्कुल है, और हमारी कॉमन वर्टेक्स है, बिल्कुल है, ओ है, ठीक है। तो ये पहली कंडीशन तो हमारी सेटिस्फाई होगी। अब हम देख लेते हैं दूसरी कंडीशन कि जो हमारी अदर टू आर्म्स हैं वो होनी चाहिए अपोजिट टू कॉमन आर्म। तो हमारी ओ सी कॉमन आर्म है और इसके इस डायरेक्शन में है ओ ई और इसके इस डायरेक्शन में ओ ए, यानी कि हमारा एंगल वन जो है वो एंगल टू के डेफिनेटली एडजेसेंट है। तो इसको कैसे लिखेंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। Yes, Angle 1 is adjacent to angle 2 because first reason they have common vertex O and common arm OC। ठीक है, ये तो हो गई हमारी फर्स्ट। अब सेकंड क्या हो गई? सेकंड हमारी हो जाएगी एंड द अदर टू आर्म्स और द अनकॉमन आर्म्स, जो भी लिखना चाहे आप लिख सकते हैं, एंड द अदर टू आर्म्स क्या है वो? OA and OE, right? OA and OE are opposite to common arm OC। ठीक है, तो इस तरह से आप इसका एक्सप्लेनेशन लिखेंगे कि यस एंगल 1 जो है वो एंगल 2 के एडजेसेंट है क्योंकि उनके बीच में है एक कॉमन वर्टेक्स O और एक कॉमन आर्म OC, और जो अदर टू आर्म्स हैं यानी अनकॉमन आर्म्स वो हैं उसके अपोजिट में, यानी कि OE and AO lies to the opposite of common arm OC। तो वही मैंने लिख दिया है। ठीक है, तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। हम चलते हैं अपने सेकंड पार्ट पर। चलो बच्चों देखते हैं अपना सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में क्या है, is AOC adjacent to AOE। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं कि हमारा AOC कौन सा एंगल है। AOC तो यही है हमारा एंगल 1। ठीक है, सेकंड पार्ट की बात कर रहे हैं तो हमारा एंगल 1 जो है वही है हमारा एंगल AOC, राइट। अब दूसरा देखते हैं हमारा AOE। तो AOE हमारा कौन सा है, ये एंगल है AOE, मैं ड्रॉ कर रही हूँ उसी के ऊपर AOE, राइट। आप देखिए, और ये हमारा AOC है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हमारे जो एंगल AOE है वो एंगल 1 प्लस एंगल 2 है, राइट। तो ठीक है, हम लिख लेते हैं अपना angle AOE is this full angle, right. आप देख सकते हैं AOE is angle 1 plus angle 2। आप देखिए सबसे पहले देखते हैं अपनी पहली कंडीशन कि हमारी एक कॉमन वर्टेक्स है और एक कॉमन आर्म है OA, राइट। क्या लेकिन दूसरी सेट कंडीशन सेटिस्फाई हो रही, फर्स्ट कंडीशन तो हमारी सेटिस्फाई हो गई। अब उसमें क्या कहा है कि जो अनकॉमन आर्म्स है या other two arms of angles हैं वो होनी चाहिए अदर साइड और opposite of common, common arm O A, right. अब देखिए हमारी तो दोनों सेम ही साइड में है, ये हमारी कॉमन है और ये हमारी अनकॉमन भी इसी साइड में है, राइट। तो इसको होना चाहिए था इस साइड, राइट, कहीं ना कहीं। तो ये हमारी सेकंड कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो यानी जो एंगल ए ओ सी है वो एडजेसेंट नहीं है एंगल ए ओ ई के। तो हम इसका आंसर कैसे लिखेंगे, no angle A O C is not adjacent to angle A O E because other two arms, right? Other two arms of, which are other two arms? हमारी हैं OC and OE, right? OC and OE do not lie, do not or do not lie to the opposite of, opposite of common arm OA, right? तो देखिए कॉमन वर्टेक्स है, कॉमन आर्म भी है दोनों एंगल्स के बीच में, लेकिन जो हमारी अदर टू आर्म्स हैं वो होने चाहिए एक कॉम, दोनों ही अपोजिट डायरेक्शन में कॉमन आर्म के, जो कि नहीं है। इसलिए जो हमारा एंगल ए ओ सी है वो नहीं है एडजेसेंट एंगल ए ओ ई के। आई होप आपको ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पर। तो चलिए बच्चों देखते हैं अपना थर्ड पार्ट। तो थर्ड पार्ट हमारा क्या कह रहा है, do angle C O E and angle E O D form a linear pair. तो चलिए सबसे पहले फिगर में देख लेते हैं लीनियर पेयर का मतलब क्या होता है। बिल्कुल सही, आपको याद है, लीनियर पेयर हम उन दो एंगल्स को कहते हैं जो कि एडजेसेंट तो होते ही हैं, लेकिन वो बनाते हैं स्ट्रेट एंगल, यानी वो दोनों एंगल्स का सम जो है वो हमेशा होता है 180 डिग्री। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक स्ट्रेट एंगल ऑलरेडी ड्रॉ कर लूँ, मान लो मेरा ये स्ट्रेट एंगल है, ठीक है, यहाँ पर, और ये है, मान लीजिए मैंने इसका नाम रख दिया ए ओ ई, ठीक है, यहाँ पर, और मैंने यहाँ पर एक वर्टेक्स से ही कॉमन आर्म ड्रॉ कर दी जो कि ए ओ ई को डिवाइड कर रहा है। चलिए मैंने इसको नाम दे दिया डी ओ डी आर्म, ठीक है। अब ये एंगल और ये एंगल जब बनाते हैं स्ट्रेट एंगल 180 डिग्री, तभी हम कहते हैं कि ये है लीनियर पेयर, मतलब ये एडजेसेंट भी है प्लस ये 180 डिग्री का सम भी देते हैं। ऐसे एंगल्स को हम कहते हैं लीनियर पेयर। चलिए इसी बेसिस पर हम सॉल्व करते हैं अपना थर्ड पार्ट। अब हमने ऑलरेडी देख लिया था कि हमें क्या प्रूफ करना है कि angle C O E and angle A E O D form a linear pair. तो देख लेते हैं, चलिए हमारा एंगल सी ओ ई कौन सा है, ये है सी ओ ई, ये वाला मैं दोबारा से रीड्रॉ कर देती हूँ। यानी ये एंगल 2 जो है वो हमारा है angle C O E. Third part की बात कर रहे हैं हम, तो angle C O E is angle 1, right. अब देख लेते हैं अपना एंगल ई ओ डी। अब ई ओ डी ये है, देखिए ई ओ डी, ठीक है, एडजेसेंट तो है ही पक्का, ठीक है। सी ओ ई और ई ओ डी के बीच में कौन सी कॉमन आर्म है, देखिए ये ओ ई है और ओ वर्टेक्स है और अदर टू आर्म्स जो है वो अपोजिट साइड में है कॉमन आर्म के, ठीक है। अब देखिए ये पूरा, ये थ्री प्लस फोर जो है ये है हमारा ई ओ डी, ठीक है, ई ओ डी। अब देखिए आप ऐसे ही देख लीजिए कि टुगेदर जब आप इसको ज्वाइन करेंगे तो ये एक लीनियर पेयर बन रहा है ना, स्ट्रेट बन रहा है ना, आप देख सकते हैं पूरा लीनियर पेयर बना रहा है, ठीक है। तो हम लिख देंगे यस। आप चाहें तो एंगल ई ओ डी की वैल्यू भी लिख लीजिए, angle E O D is three plus four और एंगल सी ओ ई था हमारा 2, angle 2, okay. By mistake I have written 1, it is angle C O E is 2 and angle E O D is 3 plus 4, angle 3 plus angle 4, right. हम लिख देंगे yes angle C O E and angle E O D are linear pair, are linear pair because they are, they are supplementary और they are making 180 degree angle और they are straight angle, कुछ भी लिख सकते हैं आप, okay. They are making straight angle, ठीक है, मेकिंग स्ट्रेट एंगल, ठीक है। तो ये हो गया हमारा थर्ड पार्ट का एक्सप्लेनेशन। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने फोर्थ पार्ट पर। चलो बच्चों देखते हैं अपना फोर्थ पार्ट। तो फोर्थ पार्ट में हमारे क्या है, are angle B O D and angle D O A supplementary. अब सप्लीमेंट्री का मतलब तो आप सभी जानते हैं, जब दो एंगल्स का सम आ जाए 180 डिग्री तो उन्हें कहते हैं हम सप्लीमेंट्री, और 180 को हम और कुछ भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, स्ट्रेट एंगल, यानी कि 180 डिग्री और स्ट्रेट एंगल कुछ भी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है।
तो देखते हैं are angle B O D and D O A supplementary. तो देखिए एंगल बी ओ डी कौन सा है हमारा, ये है, ठीक है, ये वाला, ठीक है, बी ओ डी, ये एंगल है हमारा 4, राइट, यानी एंगल 4 जो है वो है हमारा बी ओ डी, और हमारा एंगल डी ओ ए ये रहा, डी ओ ए, ये एंगल 5। अब देखिए जैसे ही आप इसको एक्सटेंड करते हैं आपको सीधा एक स्ट्रेट लाइन मिल रही है कि नहीं। अगर मैं ऐसे ड्रॉ करूं तो देखिए पूरा स्ट्रेट लाइन हो रहा है, ये 180 डिग्री बना रहा है ना एग्जैक्टली, राइट। तो क्या है, yes, angle B O D and D O A are supplementary. ये लीनियर पेयर भी है, क्योंकि लीनियर पेयर में भी क्या होता है, स्ट्रेट एंगल होना चाहिए और एडजेसेंट होना चाहिए, तो ये एडजेसेंट भी है। देखिए ये जो कॉमन आर्म है O D and common vertex है ओ, और जो अदर टू आर्म्स हैं वो भी हमारी कॉमन आर्म ओ डी के अपोजिट साइड में है। तो ये एडजेसेंट भी हैं, ये लीनियर पेयर भी हैं, और ये जो हमारे क्वेश्चन में पूछा गया है सप्लीमेंट्री भी है, क्योंकि ये देखने से ही पता चल रहा है कि ये बन रहा है 180 डिग्री। तो हम लिखेंगे फोर्थ पार्ट का answer, angle B O D and angle D O A are supplementary, are supplementary because, because sum of angle B O D plus angle D O A equals to 180 degree. तो ये हो गया हमारा अपने फोर्थ पार्ट का एक्सप्लेनेशन। आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पर। चलिए बच्चों अब देखते हैं अपना फिफ्थ पार्ट। तो फिफ्थ पार्ट में क्या है, is angle 1 vertically opposite to angle 4। तो देखिए अब हमें आप सबको पता है कि वर्टिकली अपोजिट एंगल कैसे बनते हैं। जब दो लाइन एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती हैं तो वहां बन जाते हैं हमारे चार एंगल, ठीक है। ये चार एंगल में जो एंगल यहाँ है इसके अपोजिट ये वाला कहलाता है। जैसे कि 1 के अपोजिट जो है, मान लीजिए मैंने यहाँ पे ये मार्क कर दिए 1 2 3 4, तो 1 के वर्टिकली अपोजिट है एंगल 3 और ये होता है हमेशा इस बराबर, ठीक है। तो 1 और 3 हमेशा बराबर होंगे। 2 के वर्टिकली अपोजिट है हमारा 4, ओके, और ये भी हमेशा बराबर होते हैं, ठीक है। तो ये होता है हमारा वर्टिकली अपोजिट का। तो चलिए इसी कॉन्सेप्ट पर हम देखते हैं कि जो हमें एंगल गिवन है क्या वो वर्टिकली अपोजिट है या नहीं। तो देखते हैं एंगल 1, तो ये रहा हमारा एंगल 1, सभी देख लीजिए, आप लोग भी अपना अच्छे से फिगर देख लीजिए बुक में। ये है हमारा एंगल 1, यानी कि कौन सा एंगल है हमारा एंगल 1, एंगल ए ओ सी है ना, ये है, ठीक है। और दूसरा हमारा एंगल 4, ये रहा, ठीक है, अब देखिए क्लियरली जैसे ही मैंने ड्रॉ किया आपको दिख गया होगा कि 1 जो है वो एग्जैक्टली वर्टिकली अपोजिट है एंगल 4 के, यानी कि हम कौन सी लाइंस की बात कर रहे हैं, A B and D C. ये क्या कर रही हैं, एक पॉइंट ओ पर इंटरसेक्ट कर रही हैं और यहाँ पे बन गए हमारे 1 और ये 2 प्लस 3 एक एंगल, 4 और ये 5 एक एंगल, राइट। तो देखिए 1 जो है वो यस दिख ही रहा है हमें क्लियरली, जब हम देख रहे हैं लाइंस अपनी जो इंटरसेक्ट हो रही हैं ओ पॉइंट पर, उसमें 1 जो है वो एग्जैक्टली हमारा अपोजिट है 4 के। तो yes angle 1 and angle 4 are vertically opposite. तो हम लिख देंगे yes fifth part, yes angle 1 and angle 4 are vertically opposite in the given figure. ठीक है, ये पार्ट भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा क्योंकि इसमें कुछ था ही नहीं ज़्यादा करने के लिए। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने लास्ट पार्ट पर इस क्वेश्चन के। चलो बच्चों देखते हैं अपना सिक्स्थ पार्ट। तो सिक्स्थ पार्ट क्या कह रहा है, what is the vertically opposite angle of 5। बहुत ही आसान है, देखिए ये है हमारा, अ, जो एंगल 5 है वो ये है एंगल ए ओ डी, राइट। तो हम लिख लेते हैं अपने सिक्स्थ पार्ट में angle A O D is equal to angle 5। अब इसके वर्टिकली अपोजिट कौन सा एंगल है, देखिए अगर आप यही दो लाइन देखें सी डी और ए बी, ये इंटरसेक्ट कर रही हैं हमारे किस पॉइंट पर, ओ पर, राइट। तो देखिए ये एंगल बना और ये एंगल बना, केवल इसको ये वाली लाइन को नहीं देखिए, ये एंगल बना और ये एंगल बना। ठीक है, अब देखिए आप ही ये देख लीजिए कि ये दोनों एग्जैक्टली वर्टिकली अपोजिट है कि नहीं है, बिल्कुल है। तो हम लिख देंगे vertically opposite angle of, of angle 5 is क्या हो जाएगा हमारा, देख लीजिए आप ये पूरा, ठीक है, एंगल सी ओ बी, राइट। तो ये है हमारा एंगल 2 प्लस एंगल 3। तो क्या हो गया हमारा vertically opposite angle of angle 5, angle 2 plus angle 3। ठीक है, तो आई होप आपको ये सारे पार्ट अच्छे से समझ में होंगे, आ गए होंगे। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने केवल फिगर को रेफर किया है और सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए हैं और अपनी जो डेफिनेशंस वगैरह पढ़ रखी थी उनको यूज़ किया है। तो आई होप आपको ये अच्छे से सारे पार्ट्स क्लियर हुए होंगे। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बच्चों आज हमने कर लिया अपने क्लास 7 के चैप्टर नंबर 5 lines and angles की एक्सरसाइज 5.1 का पूरा का पूरा सॉल्यूशन। आई होप आपको ये सब अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम जल्द मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में और आप सभी जानते हैं LearnoHub फ्री है बट बेस्ट है। Thank you.